जय हिंद मेरे प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूँ आप बहुत अच्छे होंगे। तो मेरे प्यारे बच्चों, हम जो है पहले वीडियो डाले दही वाले मगम्मा, उसके बाद वीडियो अपलोड किए न्यू चैप्टर मैथ का कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री, जिसे बोलते हैं हम नियामक ज्यामिति। तो मेरे प्यारे बच्चों, आज जो हम इस टॉपिक में लेने वाले हैं वह वर्णिका बुक का लेसन नंबर टू, और उस लेसन का नाम है ढहते विश्वास। लेसन के क्या नाम है सर? उस लेसन का नाम है ढहते विश्वास। तो मेरे प्यारे बच्चों, मैं चैलेंज करता हूँ, मुझे पूर्ण विश्वास है इस वीडियो को अगर पूरा पूरा देखते हैं बिना स्किप किए हुए, तो मुझे पूर्ण विश्वास है कि ना तो आपको एग्जाम में एक ऑब्जेक्टिव छूटेगा और ना तो एक सब्जेक्टिव छूटेगा। तो मेरे प्यारे बच्चों, चलिए हम आगाज करते हैं इस वीडियो को और इस कहानी को। यह कहानी पढ़ने के बाद आपको मजाक आएगा क्या, दर्द होगा क्या, उसके बारे में आप कमेंट बताइए कि कहानी पढ़ने के बाद आपको दर्द हुई या आपको मज़ा आया। तो मेरे प्यारे बच्चों, चलिए स्टार्ट करता हूँ। तो एक आपसे मात्र एक गुजारिश करता हूँ कि अगर चैनल पर आप नए हैं तो चैनल को क्या कर दे, सब्सक्राइब कर दे, बगल में घंटी होगा उसको क्या कर दे, प्रेस कर दे, और जो भी आपके स्टूडेंट्स हैं, जो भी आपका दोस्त है, जो भी आपको प्यारे से दोस्त है, उनको पास बच्चों क्या कर दे, वीडियो को शेयर कर दे। तो चलिए आगाज़ करते हैं। तो बच्चों, आपको बताए थे कि वर्णिका में लेसन वर्णिका से आता है दस मार्क्स के, तो मैंने दही वाले मगम्मा पूरा ख़त्म कर दी। अगर दही वाले मगम्मा वीडियो आप नहीं देखे हैं तो इसी वीडियो के नीचे Description मिलेगा, वो वीडियो लिख रहा था दही वाले में, उस पर क्लिक कीजिएगा तो नीचे Description खुलेगा, उस पर क्लिक कीजिएगा ना तो वो लिंक रहेगा, उस पर क्लिक कर दीजिएगा। और तो वीडियो पर जाकर नीचे जाइएगा। चलिए आगाज करते हैं, वीडियो लॉन्ग हो जाएगा बच्चों। तो चलिए आज पढ़ने वाले हैं ढहते विश्वास। शीर्षक का नाम है ढहते विश्वास। लेसन कितना है बच्चों? लेसन आप पढ़ रहे हैं दो, मैं दो लिखा नहीं हूँ तो आप इंक्लूड कर सकते हैं। लेसन कितना है बच्चों? लेसन जो है आपका है टू है। तो वर्णिका बुक का लेसन टू है, तो इसमें क्या पढ़ेंगे? सबसे पहले हम लेखक परिचय पढ़ते हैं। तो उसमें बच्चों क्या पढ़ना है कि ढहते विश्वास को लिखे हैं सातकोड़ी होता। ढहते विश्वास के लेखक कौन है? सातकोड़ी होता। यह कैसा कहानी है? तो यह उड़िया कहानी है। यह जो कहानी है बच्चों, उड़िया कहानी है। तो यह कहानी जब उड़िया था और एक कहानी को हमको हिंदी में पढ़ना है, तो यह उड़िया कहानी को हिंदी में अनुवाद किए। हिंदी में अनुवाद करने वाले हैं यहाँ देखिए राजेंद्र प्रसाद मिश्र। यानी कि ढहते विश्वास कैसा कहानी है? उड़िया कहानी है। इसको लिखे हैं कौन? तो सतकोड़ी होता। मेरे प्यारे बच्चों, अगर आप रटिएगा तो ये चीज़ों को आप याद नहीं कर पाइए, लेकिन मैं ये कोशिश किया हूँ ताकि आपको याद कर सके, चीज़ों को ना भुला सके। तो मैंने देखिए कोशिश क्या किया है।
अगर मेरा विश्वास ढह रहा है, क्या हो रहा है बच्चों? विश्वास ढह रहा है, और विश्वास ढह रहा है इसका मतलब है कि आप पे से धीरे धीरे विश्वास उड़ रहा है। विश्वास ढहे के मतलब, विश्वास गिरे के मतलब, विश्वास ढहे के मतलब, अगर आप पे हमको विश्वास ढह रहा है, आप पर विश्वास हमको नहीं है, तो विश्वास ढह रहा है इसका मतलब विश्वास धीरे धीरे उड़ रहा है। विश्वास उड़ ही ना रहा है जी, तो आप पर से विश्वास ढह रहा है तो हम कह सकते नहीं कि विश्वास उड़ रहा है। तो अगर सवाल पूछे कि ढहते विश्वास कैसा कहानी है, आराम से टिक करेंगे हम, उड़िया कहानी है। उड़िया कैसे याद कर लिया सर? ऐसे कि ढहते विश्वास मतलब विश्वास ढह रहा है, विश्वास ढहे का मतलब विश्वास उड़ रहा है, तो हम धर लेंगे, है ना गजब ट्रिक। तो ढहते विश्वास के लेखा थी, ढहते विश्वास जो है उड़ रहा है, तो यह जो है उड़िया कहानी है मेरे प्यारे बच्चों। और समझिए, हम पे और आप पे मान ले कि विश्वास है, हम पर विश्वास किया करते थे, लेकिन विश्वास है जो हम पे आप पे जो विश्वास जो है ढह रहा है, चाहे मेरा विश्वास जो है आपसे धीरे धीरे क्या हो रहा है, उड़ रहा है, उड़ रहा है मैंने ढह रहा है। तो शादी मान ली कि हम मैरिज करना चाहते हैं आपसे, चाहे आप किसी से मैरिज करना चाहते हैं, एग्जाम्पल दे रहा हूँ बच्चों, ये बात को ज़्यादा मत लीजिए। मान लीजिए कि आप किसी से मैरिज करना चाहते हैं, मैरिज में होता है कितने फेरे? सात फेरे होते हैं। कितने फेरे लिए जाते हैं? सात फेरे लिए जाते हैं। तो सात फेरे तो जब विश्वास ढह रहा है, जब किसी पर से विश्वास उड़ रहा है, तो क्या आप सात फेरे लेंगे उससे? बोलेंगे नो सर, सात फेरे नहीं लेंगे। तो हम यहाँ से समझ गए कि ढहते विश्वास, ढहते विश्वास मतलब विश्वास उड़ रहा है, मतलब यह उड़िया कहानी है। जब विश्वास उड़ रहा है तो हम उसको से सात फेरे नहीं लेंगे, मतलब मैरिज नहीं करेंगे। तो सात फेरे उन साथ नहीं लेंगे, तो सात फेरे न लेंगे मतलब यहाँ से धर लेंगे हम कि इसके लेखक सातकोड़ी होता है। और यह कहानी उड़िया में था, तो इसको अनुवाद हिंदी में किए हैं राजेंद्र प्रसाद मिश्र। कौन किए हैं बच्चों? राजेंद्र प्रसाद मिश्र। सवाल आएगा कि जो ढहते विश्वास का जो हिंदी अनुवाद किसने किया? राजेंद्र कुमार मिश्र। अब थोड़ा समझ लीजिए कि सातकुड़ी होता जी का जन्म जो है कब हुआ था, तो यह हुआ था 29 अक्टूबर उन्नीस सौ उनतीस ईस्वी में। सातकुड़ी होता जो लेखक हैं, इनका जो जन्म हुआ था 29 अक्टूबर, यहाँ देखिए 29 अक्टूबर उन्नीस सौ उनतीस ईस्वी में मेरे प्यारे बच्चों। इसके बाद चलिए, इसके बाद कहानी स्टार्ट होती है। यह कहानी जो है <clears throat> एक छोटा सा किसान, जो छोटा सा किसान होती है जिनका नाम है लक्ष्मी, वह जो है बहुत साहसी और बहुत मेहनती लड़की थी, महिला थी। तो मेरे प्यारे बच्चों, उसी के बारे में यहाँ बताया जाता है। तो लक्ष्मी कि एक पति है जिनको लक्ष्मण नाम है। देखिए यहाँ पर लक्ष्मण है, यहाँ पर थोड़ा सा लाइट चमक रही है तो आपको प्रॉब्लम हो रही है, बट एक फिगर है बच्चों, इसको थोड़ा नहीं याद करनी है। तो लक्ष्मी है, लक्ष्मी के एक पति है जिनका नाम है लक्ष्मण। लक्ष्मी के पिता पत्नी के पति, लक्ष्मी के पति का नाम है लक्ष्मण और लक्ष्मण के पत्नी का नाम है लक्ष्मी। मेरे प्यारे बच्चों, लक्ष्मी के टोटल चार बच्चे हैं, एक दो तीन चार, एक दो तीन चार। लक्ष्मी के टोटल कितने बच्चे हैं? चार बच्चे हैं। पहला बच्चा, बड़ा बच्चा का नाम है अच्युत। यानी लक्ष्मी के चार बच्चे हैं जिसमें दो गो है बेटा और दो गो है बेटी, यानी दो पुत्र है और दो पुत्रियां हैं। ठीक है, लक्ष्मी के टोटल चार बच्चे जिसमें दो गो पुत्र और दो गो पुत्रियां। समझ रहे बात को सर? बिल्कुल समझ रहा हूं। अब लक्ष्मी के जो बड़ा लड़का है उसका नाम है अच्युत। यहाँ देखिए आधा चा यू अत अच्युत। पूछे कि लक्ष्मी के बड़ा लड़का का नाम क्या था? अच्युत। लक्ष्मी के पति का क्या नाम था? लक्ष्मण। लक्ष्मण कहाँ काम करता था? कलकत्ता। अब देखिए लक्ष्मी के दो पुत्र दो पुत्रियां थी मेरे प्यारे बच्चों। अब देखिए कहानियां स्टार्ट होती है। यह कहानी जो है बच्चों कहाँ के? उड़िया के है। एक बार की बात है कि जैसे ही लक्ष्मी की शादी होती है वह लक्ष्मण से, तो शादी हो गया, कुछ दिन बीत रहा है, समय कुछ दिन चल रहा है, जिंदगी ऐसे गुजर रही है। एक बार की बात है कि लक्ष्मण जब कलकत्ता में काम करने चले जाते हैं, क्योंकि जब शादी कर ली तो शादी करने के बाद उनकी जो है कुछ खर्च बढ़ जाती है, जिसके कारण लक्ष्मण जो है कुछ पैसा कमाने के लिए बच्चे कोलकाता चले जाते हैं, कोलकाता काम करने चले जाते हैं। ठीक है, वह वहां से कमा रहे थे। उसके बाद तो एक बात है कि उनकी ससुर इस दुनिया में नहीं थे। उनकी ससुर जो दलई बांध था, एक घर के पास एक दलई बांध होती है और दलई बांध के नीचे वह दबकर इनके ससुर की मृत्यु हो जाती है। बात को समझ रहे हैं, इनकी ससुर इस दुनिया में नहीं है। तो मेरे प्यारे बच्चों चलिए अब बात को स्टार्ट करता हूं। तो जैसे ही इनकी शादी होती है, लक्ष्मी की शादी होती है लक्ष्मण से, लक्ष्मण जो है कलकत्ता में काम करने जाते हैं और लक्ष्मी जो है ये अपने ही गांव में यानी उड़ीसा में, यानी उड़ीसा में ही ये अपने घरों में रहती है। इनका देखिए एक प्यारा सी मैं घर का डिजाइन किया हूँ, मेरा डिजाइन अजीब होती है। और ये घर जो है एक द, घर जो है एक दलई बांध जो है, दलई बा, देवी बांध के नीचे है। सॉरी हाँ सॉरी ध्यान दीजिए, इनका घर जो है देवी बांध के नीचे है। किनकी घर? पूछे कि लक्ष्मी का घर किस बांध के नीचे था? तो देवी बांध, मान लीजिए कि देवी बांध है, ये बांध है, तो देवी बांध के नीचे इनके घर था। किनके? लक्ष्मी की। और एक इनका घर से दूर था एक बांध, इस ये बांध है और इस बांध का नाम है दलई का बांध। इस बांध का क्या नाम है बच्चों? दलई का बांध।
यह बांध जो है जब इनकी घर से देखते थे तो इनकी यह बांध दिखाई देता था। किनके घर से? लक्ष्मी के घर से जब ये बांध को देखते थे तो बांध जो है दिखाई देती थी। और इनकी अगर छत पर से अगर ये बांध को देखेंगे तो जो दलई बांध हीराकुंड जो महानदी पर, वह उसमें जो पानियां रुकी हुई है वो भी बच्चों उनके घर से दिखाई देती थी। तो मेरे प्यारे बच्चों यहाँ तक बात समझ पाए। अब कहानी को बैक करता हूँ। लक्ष्मण जो है कलकत्ता में काम कर रहे हैं, लक्ष्मी घर में काम कर रही है, इनकी ससुर इस दुनिया में नहीं है मेरे प्यारे बच्चों। लेकिन जब ससुर इनके मरे थे तो यह एक बीघा जमीन छोड़ कर गए थे। मतलब कि ससुर के जो है एक बीघा जमीन थी और एक बीघा जमीन को छोड़ करके इनके ससुर इस दुनिया से चले जाते हैं। अब बच्चों होती क्या है कि लक्ष्मी बहुत साहसी व्यक्ति थी, साहसी महिला थी। वह जो है यह एक बीघा खेत को किया करती थी, एक बीघा खेत को वह मतलब फसल लगाया करती थी, जुताई कुड़ाई जो भी फसल लगानी उसमें फसल लगाया करती थी। कौन? लक्ष्मी। अब हुई क्या बच्चों, एक बार की बात है कि जैसे ही उनकी शादी होती है तो वहाँ क्या होता है, वहाँ एक बार बाढ़ तूफान आती है। मैं देखिए इस बात को लिखा हूँ, ये जो सारा पॉइंट लिखा हूँ इस पॉइंट को ज़्यादा सीरियस मत लीजिएगा, मैं समझाने के लिए कुछ पॉइंट लिख दिया हूँ ताकि मेरा से कोई पॉइंट छूट ना पाए इस कहानी में, क्योंकि कहानी है डायरेक्ट ऑनलाइन हो रही है बच्चों, तो कहानी तो स्टॉप होगा नहीं, चल रहा है तो चल रहा है, रुकेगा थोड़े नहीं। तो क्या होता है कि एक बार तूफान आती है जिसके कारण उनकी जितना भी छप्पर छुप्पर जो घर पे उड़ लगल था, छपड़ा थपड़ा करकट फरकट सब उड़ के तहस नहस हो जाती है मेरे प्यारे बच्चों। फिर भी बेचारे साहसी थे, फिर भी क्या करे, वह जो है घरों में जो है जो खेत एक बीघा छोड़ कर गए थे ससुर, वह एक बीघा खेत में वह हल को किराया पर ला करके, हल कहाँ से लाते थे? हल पैसा पर, जिसको बोलते हैं हम किराया पर। तो हल को किराया पर ला कर करके यह खेत को जुताई करते थे, खेत में फसलें लगाते थे। तो वह पूछेगा सवाल कि हल कहाँ से लाते थे, तो हल किराया पर लाते थे। तो जैसे ही बच्चे एक बार फसल लगाएं तो यह फसल जो है सूखा हो गया, बारिश होबे नहीं किया, बारिश नहीं होने के कारण सुखाड़ हो गया, और सुखाड़ होने के कारण बच्चों इनकी फसल जो है, जो धान को धान को बुने थे, जिसको हम लोग मोरी बोलते हैं, वह बिचड़ा जो है बच्चों जर गया, सूख के सारा का सारा नष्ट हो गया। ठीक है, अब बेचारे फिर भी साहसी क्या करे, फिर भी अगला साल क्या करते हैं कि फिर हल को किराया पर ला के फिर हल को खेत से जुतवा करके फिर उसमें फसल लगाती है। वह फसल जो है बाबू फिर एक बार खूब बरसात आती है, खूब बरसात होती है, खूब बरसात होती है, उसमें उनकी बिचड़ा जो है, जो भी फसल लगाई, जो भी चीज़ें लगाई, जो भी प्लांट लगाई, वह फसल बाबू बरसात के चलते वो फसल पूरी की पूरी नष्ट हो जाती है। बेचारी एकदम तबाह तबाह हो ले। देखिए आगे और दर्दनाक कहानी है बच्चों। अब क्या करे बेचारी, क्या करे। उसके बाद एक बताओ सुनिए, इनके पति कलकत्ता में काम कर रहे हैं। अरे बेचारी कितना गरीबी थी कि जितना पैसा बेचारा लक्ष्मण जो है कलकत्ता से कमा करके घरे भिजवाते थे पैसा, वह पैसा से इनका भरण पोषण ठीक ढंग से नहीं चलता था। भरण पोषण ठीक ढंग से न चले के मतलब हुआ न तो बढ़िया से खाना हो जुट रहा है, न तो बढ़िया से शर्ट पर, मतलब ठीक ढंग से इनका पालन पोषण नहीं हुआ करता था, जिसके कारण बेचारी एक गांव के ही तहसल, तहसीलदार के यहाँ, कहाँ बच्चों, तहसीलदार, ध्यान दीजिए यहाँ लिखे तहसीलदार, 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 तहसीलदार के मतलब आप समझ सकते हैं गांव के कोई ऐसे अच्छे व्यक्ति जो बड़े व्यक्ति जिनको ही बेचारी छूट फूट मैंने तनी मनी काम किया करती थी, जिससे उनको जो पैसा मिलता था वह पैसा से बेचारी अपना पालन पोषण को मेंटेन करने के काम किया करती थी। मेरे प्यारे बच्चों, अब यहाँ तक हो गई कि वह क्या कर रहे हैं कि उनकी जो पैसा था वो बेचारी अपने पालन पोषण करने के लिए वह गांव के ही एक बड़े व्यक्ति हैं, यानी व्यक्ति का नाम है कोई तहसीलदार, वहाँ से काम करके कुछ जो इनकम होती थी वही इनकम से वह अपना पालन पोषण किया करती थी। ठीक है बच्चों, अब देखिए क्या होती है। फिर बेचारे के देखे कि फसल जो है सड़ गई, बाढ़ जब बरसात खूब हुई तो फसल उसको गल गई, खराब हो गई, जिंदगी ऐसा ही चल रहा है। एक बार की बात है बच्चों कि अबरी जो है अगले बार जो है फिर जो है इतना बरसात हो रहा है, इतना बरसात हो रहा है कि पानी रुकने का नाम ले रही नहीं ले रहा था। इतना बरसात हो रहा था, इतना बरसात हो रहा था कि पानी रुक नहीं रही थी। तो बच्चों धीरे धीरे बारिश, धीरे धीरे बारिश हो रही है, हो रही है, वर्षा रुक ही नहीं रहा। तो बच्चों इनका जो घर था ये देवी बांध के नीचे था, तो इससे कोई उतना क्षति नहीं थी। ये जो दलई बांध है, जब दलई बांध जब टूटती थी, हीराकुंड, हीराकुंड जो बांध है महानदी पर, हीराकुंड बांध उड़ीसा में पता है, तो ये जो दलई बांध है, दलई बांध जब टूटती थी तो इनका घर जो है डूब जाती थी। तो बच्चों जब बरसात हो रही है, बरसात हो रही है, बरसात हो रही है, तो इनको लग रहा है लक्ष्मी को कि अब शायद जो है बाढ़ है फिर आने वाला है, जो लगता है कि बाढ़ आ ही जाएगा। मुझे मुझे उन्हें पूरा उम्मीद लग रहा है कि बाढ़ आ ही जाएगा। मेरे प्यारे बच्चों, हुआ क्या कि उसके लिए क्या कहते, गांव के एक सरपंच साहब थे, <coughs> वह क्या किए थे कि वह जो है वो बोले थे कि जे अगर कोई सूचना, लेकिन उससे पहले एक बात समझिए, उस गांव के एक लड़का था जिसका नाम था, वो सबसे पढ़ा लिखा लड़का था, सबसे चालाक व्यक्ति था, सबसे पढ़ा लिखा लड़का था। उस लड़का को नाम है गुणनिधि। क्या नाम है बच्चा? गुणनिधि। पूछिए कि गांव का सबसे पढ़ाकू लड़का था, उसको क्या नाम था? आंसर मारेंगे हम गुणनिधि। वह बच्चों क्या किया, गुणनिधि जो है एक महानदी जो है, हीराकुंड जो है, बांध जो है महानदी पे है, उस महानदी को कभी जो है बांधने का काम किया था। किसने? गुणनिधि। तो उनको पता था कि बांध को हम कैसे बांधेंगे, उसको मरम्मत कैसे करेंगे। तो उसने कहा क्या कि गांव में ही एक स्वेच्छा सेवक दल की गठन किया। क्या किया सर? स्वेच्छा सेवक दल का गठन। ये क्या होता है स्वेच्छा सेवक दल के मतलब? स्वेच्छा मतलब अपनी मर्जी से आप जो है जाइए और बांध को मदद कीजिए, बांध को मट्टी, छर्री, बालू जो भी जिससे हम बांध को मरम्मत कर सकते हैं, तो जाइए और उसको मरम्मत करिए अपने से, बरियारी नहीं। तो पूछे कि जे गांव का पढ़ाकू लड़का कौन था? आराम से कहेंगे गुणनिधि। स्वेच्छा सेवक दल की स्थापना किसने की? तो गुणनिधि। यह जो है स्वेच्छा सेवक दल की स्थापना कर दिए और उसमें जो है गांव के लड़के उस बांध को जाकर देखा करते थे, बांध को मरम्मत करते थे। उसमें हुआ क्या बच्चों कि जो लक्ष्मी की जो बड़ा लड़का था अच्युत, उस बांध में जो है इनके बड़ा लड़का जो है अच्युत है, ये भी जो है उस बांध को देखने के लिए, उस बांध को बांधने के लिए चले जाते हैं, चले जाते हैं। और सरपंच साहब बोले थे, उस सब जो गुणनिधि था, गुणनिधि जो स्वयं सेवक का रक्षा किए, और वह जाकर जो है बांध को देख रहे, बांध की देखभाल कर रहे, बांध की मरम्मत कर रहे हैं। तो सरपंच साहब बोले थे वो गुणनिधि को कि देखो बाबू, जब भी अगर बांध टूट जाएगा, अगर बाढ़ आने लगेगा, मतलब बाढ़ ज़्यादा हो जाएगा, मतलब संभारे से ज़्यादा हो जाएगी, अगर दलई बांध टूट जाएगी तो टूटने से पहले आके बाबू गांव के क्या कर देना है, खबर कर देना है कि हाँ भागो, सब ऊंचे ऊंचे जगह पर भागो, बाढ़ आ रही है। किसने कहा? सरपंच कहे थे। किसको? गुणनिधि को और बच्चे को, कि जब भी आपको लगता है कि बांध आने अति बाढ़ आने वाली है तो गांव को आके क्या कर देना है, खबर कर देना है, गांव को आके बता देना है कि हाँ बाढ़ आ रही है, इस बांध जो है टूट गया है, बांध अब संभाले वाला नहीं है, इसलिए आप जो है गांव को छोड़ करके ऊंचे ऊंचे जगह पर चले जाएं। तो मेरे प्यारे बच्चों, नदी का धीरे धीरे लेवल बढ़ रहा था।
बरसात रुक नहीं रही थी। धीरे धीरे क्या हुआ बच्चों, बाढ़ जो है इस एरिया में दलई बांध वहाँ से टूट जाती है और टूट जाती है। बच्चे सब चिल्लाते हुए भाग रहे हैं, चिल्लाते हुए गांव में आ रहा है, चिल्लाते हुए आ रहे हैं, बाढ़ आया, बाढ़ आया, भागो भागो भागो। सब लोग जो है गांव छोड़ करके, एक विद्यालय है जो ठीले के नीचे है। पूछे कि गांव का विद्यालय जो है कहाँ है, तो ठीले के नीचे। ठीला किसको कहते हैं सर? ठीला उसको कहा जाता है बच्चों जो ऊंचे जगह होते हैं, ऊंचे जगह को हम ठीले बोलते हैं। जो ऊंचे जगह होते हैं, ऊंचे स्थान होते हैं, ऊंचे स्थान को हम क्या बोलते हैं बच्चों? ठीले। क्या? ठीले। तो विद्यालय जो है ठीले के नीचे था। तो सब जैसे ही बाढ़ को हल्ला हुआ, धीरे धीरे लोग जो है गांव छोड़ के धीरे धीरे ऊंचे जगह पर क्या कर रहे थे, भाग रहे थे। लक्ष्मी वैसा ही इंतजार कर रहे थे, कर रही थी बेचारी, क्योंकि उनके बड़ा लड़का जो है अच्युत अभी जो बांध देखने गया था, बांध की मरम्मत करने गया था, वह अभी लौट कर नहीं आया है। बेचारी रो रही है टेंशन में, बहुत टेंशन में, क्या करे क्या ना करे। दो बच्चे आते, तीन बच्चे हैं जिसमें दो बेटियां और एक एक साल के बच्चा है, और बड़ा लड़का जो है बांध देखने गया, अभी आया नहीं है। नदी का लेवल बढ़ रहा है, बाढ़ आ गया है, घरों में धीरे धीरे पानी घुस रही है। सब गांव के लोग जो धीरे धीरे भाग रहे हैं, ऊंचे जगह पर भाग रहे हैं। मेरे प्यारे बच्चों, लक्ष्मी जी अभी भी इंतजार कर रही है, किसका? वह अपने बड़े बड़ा बेटा को, जिसका नाम था अच्युत। थोड़ा देरी में उधर से आवाज़ सुनाई पड़ती है, माँ भाग माँ बाढ़ आया, भाग माँ बाढ़ आया। जैसे ही आवाज़ सुनाई पड़ता है लक्ष्मी को तो चिन्ह जाता है कि मेरा पुत्र का ही आवाज़ है, मेरा बेटा की ही आवाज़ है। तो क्या करता है लक्ष्मी कि धीरे सबसे पहले गौशाला में जाता है। गौशाला में जहाँ भैंस था, भैंस उस था, बकरा बकरी, उस सब को खोल के हका देता है। गौशाला में जिसको जहाँ भैंस बांधते हैं उसको गौशाला तो बोलते हैं, और क्या गौशाला ही बोला जाता है, शायद गौशाला बोलते हैं। यानी वहाँ जाता है, वहाँ जाने के जाती है सौर जाते, देखिए बार बार कभी कभी हम जाता जाते बोलते क्योंकि ये होता है बच्चों कि मैं ऑनलाइन सिर्फ एक कैमरा के सामने बोल पा रहा हूँ, तो थोड़ा सा बोल रहे हैं तो लगातार बोलना पड़ता है ना, तो कुछ प्रॉब्लम हो जाती है। चलिए कहानी पे आते हैं। जैसे उनकी माँ के वो बाबू की आवाज़ आया ने अच्युत आवाज़ किया माँ, जैसी आवाज़ को सुने लक्ष्मी तो मुझे लगा कि मेरा बच्चा जो आ रहा है। तो क्या करती है कि जो बक सबसे पहले जाती है गौशाला में, वहाँ से जानवरों को खोल देती है, बकरियाँ को खोल देती है। और जो दोनों बेटी थी वह थोड़ा सा बेटी सरेक थी, मैंने चलने वाली थी, तो बेटियाँ को बोला कि जाओ वह ऊंचा जगह जो स्कूल है, ऊंचे ऊंचे ठीले हैं, वहाँ पर क्या करिए जाइए। तो क्या किया, बेटी दोनों आगे निकल जाती है, बकरा बकरी खोल देता है, रस्सा रस्सी कुछ या टुकड़ा टुकड़ी जो सामान होता है कुछ है वह ले करके, और एक जो बेटा एक साल के है उसको क्या करते हैं, इस बाल की सहायता से माथा में क्या करते हैं, और एक रस्सी कहते हैं कपड़ा के सहायता से उस एक साल के बच्चा को वह अपने माथा में बच्चों बांध लेती है। और वहाँ से क्या करता है, वहाँ से क्या करता है बोल रहे करती है कि वह भी क्या करती है, भागने लगती है, और उनको भागने में लेट हो जाती है क्योंकि वह इंतजार कर रही थी किसकी, वह अपने बड़े पुत्र अच्युत की। अब वहां से भाग रही है, भाग रही है, भाग रही है, भाग रही।
जाके देख रहे हैं जो ठीले पर जा रहा है तो देख रहे हैं कि स्कूल भी धीरे धीरे डूबने लग रहा है। जो ठीले के नीचे विद्यालय वो भी डूब रही है, उस पर भी लोग जो बैठे हुए थे उनकी जो भर गोठी भर कमर पानी आ रहा है। बच्चों अब एकदम तबाह तबाह हो ले। लक्ष्मी भाग रही है, भाग रही, धीरे धीरे पानी भी इसको धरते जा रहा है, धरते जा रहा है, धरते जा रहा है। भर कमर भर भर गोठी भर कमर, धीरे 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 बच्चों लक्ष्मी जो है डूबने के कगार पर आ गई। यानी कहने के मतलब लक्ष्मी एकदम डूबने डूबने हो गई थी। तो क्या करती है वह कि एक पेड़ पर चढ़ जाती है और पेड़ का नाम है बरगद का पेड़। कोची की पेड़ है ना बाबू? बरगद। यह क्या करती है कि बरगद के पेड़ पर चढ़ जाती है और बरगद के पेड़ पर चढ़ जाती है और यह बेहोश पड़ जाती है। किसने? लक्ष्मी। क्योंकि ये खखन से भाग रहे, डर से भाग रहे, कितना लोग मर रहे, डरा गए। और इन यह जो है बरगद के पूछे है कि जो लक्ष्मी जो कौन पेड़ पर चढ़ गई थी, तो बरगद के पेड़ पर चढ़ गई थी। एक से दो दिन वह बेहोश पड़ी रही। जब उनकी होश आई तो देख रही है कि मेरा गोद में बच्चा नहीं है और आसपास का देख रहे हैं कि उन्हें जानवर मर के दहला रहा है, उधर बकरा बकरी बहरा दहला रहा है, ये चीज़ें आ रहा है, वस्तुएं दह के आ रही है और एक बच्चा दह के आ रही थी मरी हुई। तो क्या करती है लक्ष्मी को वह बच्चा को अपने सीने से लगाती है, वह अपनी जो माँ के जो है सीने से लगाती है और उसको दूध पिलाने की कोशिश करती है कि यह मेरा पुत्र है, चाहे मेरा बच्चा है। लेकिन वो बच्चा जो जिसको सीने से लगाती है बेचारी, वह उनका बच्चा नहीं था, वह किन्हीं और के बच्चे दह कर आ रही थी। तो वही बच्चों को कहा के सीने से लगा लिए कि मेरा ही बच्चा था, लेकिन बच्चा क्या बोले, वो तो मरा हुआ किसी दूसरे के बच्चा था। तो बच्चों यहाँ से होती है कि अब जो है कहानी जो है समाप्त होती है। लेकिन एक बात और समझिए, यहाँ से कहानी समाप्त होती है dhate vishwas से। वह जो है क्या करता है कि बरगद पर चढ़ जाती है और उनकी जब नींद, जब उनकी होश आती है तो वह एक देखता है कि बहुत सारा जीव जंतु मर के आ रही है और एक बच्चा भी आ रहा है। तो वह बच्चे को सीने से लगाती है दूध पिलाने के लिए, लेकिन बच्चे वो भी मरा हुआ था और वह बच्चा जो है इनका नहीं था, इनकी नहीं थी, किसी और के बच्चे थे। अब बच्चे एक बात और समझिए, यह लोग सब लोग जो है एक वहाँ उसी गांव में एक मंदिर था और मंदिर का नाम देखिए चंडेश्वरी लिखे। बात को समझिए, कौन सा मंदिर है बच्चों? चंडेश्वरी मंदिर। मंदिर का क्या नाम है सर? चंडेश्वरी मंदिर। चा चा पर ऊपर बिंदु डे या धस्सा वारी, चंडेश्वरी मंदिर। वहाँ एक मंदिर था जिस मंदिर का नाम था चंडेश्वरी मंदिर। सारा लोग जो है उस मंदिर पर विश्वास करते थे। सारा लोग जो है वहाँ पूजा पाठ पूरा जो है हर त्योहार हर पर्व हर पूजा पाठ उस माँ को उस भगवान को पूरा के पूरा लोग जो है बहुत माना करते थे, बहुत मानते थे। तो बच्चों उससे भी सब हाथ जोड़ रहे, विनती करे कि हे माँ, हे ईश्वर, मुझे इस बाढ़ से बचा लो, इस तकलीफ से बचा लो, इस आपदा से बचा लो। लोग पूरा गुजारिश कर रहे हैं, लोग जो है पूरा विनती कर रहे हैं, लोग पूरा रिक्वेस्ट कर रहे हैं। परंतु बच्चों, इस माँ जो है इन आपदा में, इन बाढ़ से थोड़ा भी सुरक्षा नहीं की, इस मंदिर में रहने वाले ईश्वर थोड़ा भी मदद नहीं की। तो बच्चों, जब वो खूब लोग वहाँ के मानते थे, इन माँ पर विश्वास था, इन देवी देवताओं पर विश्वास था, तो बच्चों यही आपदा में, यही संकट में जब वो माता, वह देवी, वह देवता, जो ईश्वर जब उनको सपोर्ट नहीं किए, उनको मदद नहीं किए, तो धीरे धीरे बच्चों इन देवताओं पर से उनका विश्वास उड़ते गया, ढहते गया, खत्म होते गया। इसलिए लेखक ने इस कहानी का शीर्षक ढहते विश्वास रखा। क्या रखा बच्चों? ढहते विश्वास रखा। एक व्यक्ति जो बांध बन रहा था, दलई बांध, एक पॉइंट देखिए नीचे मैं लिखा हूं कि जो महाराजा ययाति केसरी, पूछे कि महाराजा ययाति केसरी ने कटक शहर में पत्थर का बांध बनवाया था। पूछे कि कटक शहर में जो पत्थर का बांध बनवाया था वह किसने बनवाया था? आंसर मारिएगा, महाराजा ययाति केसरी ने। किसने बच्चों? महाराजा ययाति केसरी ने। तो बच्चों यह कहानी कैसा लगा, यह कहानी कैसा लगा, यह कहानी अच्छा लगा या नहीं, उसके बारे में ज़रूर कमेंट करके बताइएगा, क्योंकि आपका कमेंट के बच्चों इंतजार रहता है। तो आप जो है वीडियो को पूरा देखते हैं, पिछला वीडियो बहुत अच्छा से देखे तो इसी, इसी वीडियो को आप पूरा प्यार दीजिए, और ताकि आपका वीडियो जो लगातार मैं कहानी को जो भी डिमांड है आप कमेंट कीजिए कि हाँ सर इस कहानी पे, इस चीज़ पर, विषय पर लाइए। मैं आपका कमेंट का इंतजार करूंगा बच्चों, तो जरूर कमेंट कीजिएगा। चलिए हम कुछ होमवर्क देता हूँ, इसका आंसर आपको पिन करना। अच्छा, मैंने क्या लिखा मैं रिवाइज कर रहा हूँ। ढहते विश्वास के लेखक के साथ कोड़ी होता, यह कहानी के साथ उड़िया कहानी है। यह कहानी को कौन लिखा था, वो कौन लिखे थे, तो सतकोड़ी होता। यह हिंदी में था तो इसको हिंदी में अनुवाद कौन किया, राजेंद्र प्रसाद मिश्र। सतकोड़ी होता का जन्म उनतीस अक्टूबर उन्नीस सौ उनतीस ईस्वी को हुआ था। इस कहानी का प्रमुख पात्र था लक्ष्मी। लक्ष्मी क्यों था, क्योंकि मेन बात इसी पे चल रही थी। तो अगर सवाल पूछे कि जिस कहानी का प्रमुख पात्र कौन है तो लक्ष्मी है। आ, बाकी तो और पूछो, सारा पॉइंट मैंने समझा दिया। आ, इनका घर जो था किस बांध के नीचे था, तो देवी बांध के नीचे। आ, इनका बड़ा छो, इनकी बात पूछेगा कि जी इनके पति कहाँ काम करे, तो कलकत्ता में। लक्ष्मी के पति का क्या नाम था, तो लक्ष्मण। लक्ष्मण की पत्नी का नाम क्या था, तो लक्ष्मी। आ, लक्ष्मी जो है कहाँ काम करते, तो तहल, तहसीलदार के यहाँ। घर के पढ़ा, गांव के पढ़ाकू लड़का का क्या नाम था, गुणनिधि। उसकी बड़ा लड़का क्या करने गया था, तो बांध को देखने गया था। वह हल जोते थे कोची पर लाके, तो किराया पर लाके हल जोता करते थे।
हीराकुंड बांध किस नदी पर? तो महानदी पर है। विद्यालय जो है कहाँ है? तो ठीले के नीचे है। वहाँ उड़िया में एक मंदिर है जिस पर लोग विश्वास करते थे, विश्वास उड़ गया। उस मंदिर का क्या नाम है? तो चंडेश्वरी मंदिर। यहाँ तक समझ में आया। उनके लक्ष्मी के कितने बच्चे थे? तो चार बच्चे। कितने लड़के थे? तो दो लड़के। कितने लड़कियाँ थी? तो दो लड़कियाँ थी। ठीक है ना। अब आइए, शुभेच्छा सेवक का गठन, शुभेच्छा सेवक दल का गठन किसने किया? गुणनिधि किया। गांव का पढ़ाकू लड़का का क्या नाम था? गुणनिधि था। सरपंच क्या बोले थे? तो सरपंच बोले थे कि जब भी बाढ़ आएगा तो गांव के आके खबर कर देना। लक्ष्मी किनको यहाँ काम करते थे? तहसीलदार के यहाँ। ससुर उनको कौच के तो मर गए थे। कितना बीघा जमीन छोड़ के मरे थे? तो एक बीघा जमीन छोड़ के मरे थे। आ, सबसे पहले क्या हुआ था? तूफान आया था, फिर बाढ़ आया था, बरसात आया था, सूखा। इतना ही बात है बच्चों। तो चलिए इसका स्क्रीनशॉट लीजिए, कैसा लगा जरूर बताइएगा। होमवर्क देता हूँ, उसका कमेंट कीजिएगा आंसर में। देखिए बच्चों, मैं जो भी कहानी देता हूँ, जो भी कहानी अगर लिखता हूँ, उस कहानी के बारे में बच्चों आप जरूर बताएं। आप क्या करते हैं, वीडियो देखते नहीं हैं बच्चों। यह कहानी सुनने के बाद आप मुझे जाके कोई भी गेस हो, चाहे कोई भी विद्वान के प्रकाशन हो, वहाँ से आप जाके मुझे बताइए कि हाँ सर, हमसे चीज़ें नहीं बनती है, हमसे आंसर नहीं हो पाती है। मैं जो है उस चीज़ को बहुत बारीकी से लूँगा। ठीक है कि नहीं? ठीक है। आप रेडी है इस बात को? बोलेंगे हाँ सर रेडी है। तो चलिए होमवर्क पर आ रहा हूँ, इसका कमेंट करना है। पहला सवाल, पहला पहला सवाल, ससुर कितना बीघा जमीन छोड़ के गए? ससुर कितना बीघा जमीन छोड़ के गए? ठीक है कि नहीं? सवाल दूसरा, सवाल दूसरा, लक्ष्मी के कितने पुत्र थे? देखिए बच्चों लाइट हिल गई। लक्ष्मी के कितने पुत्र थे बच्चों? तो लक्ष्मी के कितने पुत्र थे इसका आंसर करना है। लक्ष्मी के पति का नाम बताएं। चौथा सवाल, ढहते विश्वास, ढहते विश्वास कैसा कहानी है? कैसा कहानी है? इसके लेखक कौन है? इसके लेखक कौन है? छठा, ढहते विश्वास को, ढहते विश्वास कहानी का, कहानी का हिंदी अनुवाद किसने किया? हिंदी अनुवाद किसने किया, ये बताइए। <coughs> सतवां सवाल की अगर बात करें बच्चों, सतवां सवाल की अगर बात करें तो गांव का पढ़ाकू लड़का कौन था? गांव का पढ़ाकू लड़का कौन था? सात हो गया, आठ सवाल यहाँ ये दस सवाल देंगे जी। आठ, लक्ष्मी के लक्ष्मी की पति कहाँ काम करता था? कहाँ काम करता था? नौवा, लक्ष्मी का लक्ष्मी की बड़ा लड़का का क्या नाम था? बड़ा लड़का का क्या नाम था? और दस पर हो जाएगा बस। दस पर क्या होगा बच्चों? दस पर हो जाएगा बस, दस पर हो जाएगा बस, दस पर। विद्यालय किसके नीचे था? लक्ष्मी का घर किस बांध के नीचे था? ये वाला लिखिए। लक्ष्मी का घर किस बांध के नीचे था? किस बांध के नीचे था? मेरे प्यारे बच्चों दस गो होमवर्क मैंने दिया है, अगर दसों को होमवर्क अगर कैरेट आप देते हैं कैरेक्ट, तो समझ जाइए आपका तैयारी बहुत बेस्ट है। तो चलिए टाइम ज़्यादा पास नहीं करते। अगर वीडियो कैसा लगा जरूर कमेंट करिए, आपका ये होमवर्क का इंतजार रहेगा। चलिए बच्चों, इतना वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। लव यू, थैंक यू। इसी प्रकार देखते रहिए।